दोस्तों, insecticide के रूप में सबसे ज़्यादा किसानों के द्वारा यूज किया जाता है Chlorpyriphos 50% ec फॉर्म में ये आता है। तो Chlorpyriphos insecticide कैसे वर्क करता है, कौन-कौन सी फसलों में आप यूज कर सकते हैं और साथ ही कौन-कौन से इंसेक्ट को कंट्रोल करता है, परफेक्ट डोज क्या है, विशेष सावधानियां ध्यान में रखना बहुत ही ज़रूरी है। स्पेशली अगर Chlorpyriphos को यूज करते हैं तो दोस्तों बहुत सारी विशेष सावधानियां उनको ध्यान में रखना बहुत ही ज़रूरी होता है। संपूर्ण जानकारी कवर करूंगी। आप चाहे किसी भी फसल में अगर Chlorpyriphos को यूज करते हैं तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बिना स्किप किए कंप्लीट वीडियो आपको जरूर देखना है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Anita Singh, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Indian organic journey. दोस्तों वीडियो शुरू होने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि हमारे सारे लेटेस्ट अपडेट आप तक फटाफट पहुंचते रहें। तो दोस्तों जो Chlorpyriphos 50% ec फॉर्म में जो मेरे पास है ये आता है chlorveer strong नाम से, चंबल फर्टिलाइजर्स कंपनी का आता है। और भी बहुत सारी कंपनियों के आते हैं। केमिकल कंपोजिशन सेम होना चाहिए, रिजल्ट सभी का सेम मिलता है।
दोस्तों Chlorpyriphos के मोड ऑफ एक्शन की बात करें तो इसमें ट्रिपल मोड ऑफ एक्शन आता है, कॉन्टैक्ट, स्टमक और फ्यूमिगेशन एक्शन पे आधारित है ये। फ्यूमिगेशन यानी कि जब भी स्प्रे करते हैं तो जहरीली गैस निकलती है, उससे सभी प्रकार के इंसेक्ट किल होते हैं। स्टमक यानी कि जब भी चबाने वाले जो इंसेक्ट होते हैं वो खाना खाएंगे तो स्टमक पे अटैक करके उनको किल करता है। फसलों की बात करें कि इसको कौन-कौन सी फसलों में यूज कर सकते हैं, तो जिन फसलों में दीमक की समस्या, वाइट ग्रब की समस्या बहुत ज़्यादा है, उनमें आप बेझिझक यूज कर सकते हैं। जैसे कि पत्ता गोभी है, फूल गोभी, बैंगन, कपास, धान, प्याज, अनार, सेब, उसके साथ ही मूंगफली, मक्का, ऑरेंज, लगभग सभी प्रकार की फसलों और पौधों में इसका उपयोग किया जाता है।
और
इंसेक्ट की बात करें कि ये कौन-कौन से इंसेक्ट को कंट्रोल करता है, तो termites, white grub, root grub, mealybug, stem borer, fruit borer, shoot borer, diamond back moth, leaf roller, इन इंसेक्ट को कंट्रोल करता है। स्पेशली ये दोस्तों दीमक के लिए बनाया गया था और दीमक को बहुत ही अच्छे से कंट्रोल करता है। प्राइस की बात करें तो 500 सौ एम एल की बोतल मेरे पास है, इस पे एम आर पी है पाँच सौ पच्चीस रुपये और मार्केट में लगभग 400 से साढ़े चार सौ रुपये के समथिंग अवेलेबल हो जाता है। प्राइस थोड़ी अप डाउन हो सकती है। इसकी परफेक्ट डोज की बात करें तो दोस्तों इसको दो तरीके से यूज लिया जाता है, स्प्रे भी और रूट में भी ये चलाया जाता है। जैसे वाइट ग्रब है या दीमक की समस्या या मिट्टी में किसी भी प्रकार का इंसेक्ट जो कि प्लांट्स को या फसलों को नुकसान पहुंचाता है, तो उनको कंट्रोल करने के लिए रूट में भी ये दिया जाता है।
और स्प्रे के लिए इसकी डोज रहेगी 15-16 लीटर का जो टैंक आता है उसमें 25 ml डाल करके मिक्स करें और स्प्रे करें। रूट में आप एक एकड़ के लिए 500 ml यूज कर सकते हैं, लेकिन विशेष सावधानियां आप पहले ज़रूर सुन लें। इसकी विशेष सावधानियां, अगर आप ड्रिप से चला रहे हैं या फिर रूट में दे रहे हैं तो डोज बहुत ही ज़्यादा केयरफुली आपको यूज करनी है। 500 ml 200 लीटर पानी में पहले मिक्स करना है और ड्रिप से धीरे-धीरे चलाना है। ऐसे नहीं कि एक साथ ही चला दिया तो शुरुआत के जो प्लांट्स होते हैं ड्रिप के पास में, जहाँ से ड्रिप स्टार्ट होती है, तो उन प्लांट्स में रूट में ज़्यादा जाएगा और रूट में अगर ज़्यादा चला गया या स्प्रे भी इसका ज़्यादा हो गया तो प्लांट्स को जला देता है। तो इसको बहुत ही केयरफुली यूज करना होता है, धीरे धीरे चलाना है और लंबे समय तक जब तक आपका पानी चल रहा है तब तक ड्रिप से इसको धीरे धीरे चलाना है। सेकंड, इसकी विशेष सावधानी, अगर आप रूट में चला रहे हैं तो कम से कम कोई से भी पौधा हो या फसल है, प्लांटेशन के 15 से 20 दिन बाद में ही इसको यूज करना है। यानी छोटी फसल है तो उसमें बिल्कुल यूज नहीं करना है, इसके साइड इफ़ेक्ट भी देखने को मिल सकते हैं। स्प्रे में विशेष सावधानी रखनी है कि फ्लोरिंग स्टेज में इसको स्प्रे नहीं करना है, क्योंकि ये सभी प्रकार के इंसेक्ट को किल करता है, मधुमक्खियों के लिए बहुत ही ज़्यादा जहरीला होता है, तो इसलिए आपको फ्लोरिंग स्टेज में इसका यूज नहीं करना है। और नेक्स्ट सावधानी, स्प्रे करें तो ऐसा नहीं कि रिपीट बार-बार नहीं करना है एक ही जगह पे, जहाँ पे इसकी डोज ज़्यादा पड़ जाएगी, जहाँ पे घोल ज़्यादा पड़ गया है, वहाँ के पत्तों को या फल को ये डैमेज कर देता है, तो स्प्रे भी बहुत ही ध्यान से करना है। ड्यूरेशन की बात करें, कितने लंबे समय तक इसका असर देखने को मिलता है। अगर आप स्प्रे करेंगे तो 15 दिन तक फसलों में इसका रिजल्ट देखने को मिलेगा और रूट में चलाते हैं तो 30 दिन तक लगभग इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा देखने को मिलेगा। कॉम्बिनेशन की बात करें तो दोस्तों इसके साथ में आप किसी भी फंगिसाइड या इंसेक्टिसाइड को मिक्स करें उससे पहले आप चेक ज़रूर कर लें। कांच के गिलास में आप Chlorpyriphos को लें, थोड़ी सी क्वांटिटी में ले लें और पानी लें और साथ में जो भी फंगिसाइड या इंसेक्टिसाइड इसके साथ यूज करना चाह रहे हैं उसको भी मिक्स करें और थोड़ी देर वेट करें। अगर घोल फटता है तो उसका कॉम्बिनेशन नहीं है, आपको यूज नहीं करना है, और कॉम्बिनेशन नहीं फटता है तो फिर इसके साथ में आप यूज कर सकते हैं। लेकिन कॉम्बिनेशन तैयार करते समय आपको दोनों का जिस जो भी इसके साथ में आप यूज कर रहे हैं उसका अलग घोल तैयार करना है और Chlorpyriphos का अलग घोल तैयार करना है। उसके बाद में एक जगह मिक्स करना है और फिर आपको स्प्रे करना है या फिर आप ड्रिप से चला सकते हैं। लेकिन दोस्तों यूज करने से पहले लास्ट में एक बार फिर क्लियर करना चाहूँगी कि इसकी विशेष सावधानियाँ आप ज़रूर ध्यान रखें यूज करने से पहले।
जानकारी अच्छी लगी है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा किसान दोस्तों तक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।